बच्पन से हम किताबों पढ़ते सुनते आ रहे हैं कि सराब हमारे सिहत के लिए काफी हांकारक होता है। लेगर सवाल यह है कि जब सराब शिहत के लिए नुक्सान दायक होता है तो सेना को शराब पेने के लिए क्यों दी जाती है। अगर आपके दिमाग में भी यही सवाल उठता है तो चलिए जानते हैं इसके पीछे के असल वज़ा क्या है दरसल देश की सेवा में लगी जवानों का खाने पीने सोने जागने का कोई फिक्स समय नहीं होता है जिस भी वक्त उनके जरूरत पड़ती है वो देश की सेवा में खड़ी हो जाते हैं यानि सेना के जवान को हर वक्त किसी भी चुनवती से निपड़ने के लिए तयार रहना पड़ता है ऐसे में शराब सेना के जवानों के लिए बड़ी कारगर साविच होती है वह भारत के ऐसे कई इलाके भी हैं जहां पर सीमा की सुरक्षा करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है जैसे सियाचींप और लेलाददाग इन दोनों इलाकों में भारी ठंड पढ़ती है और अथापमार माइनस 50 डिगरी तक भी पहुच जाता है ऐसे जगों पर शरीर में गर्मी पैदा करने के लिए सहिनकों को शराप की बोतले पीने के लिए दी जाती हैं जिससे जवान को ठंड का एसास कम हो दूसरा कारण यह भी है कि सहिनकों को घर जाने में काफी वक्त बुजर जाता है जिस वज़े से उनके काम पर इसका असर दिखने लगता है जिससे उस तनाव को निकलने और काम पर फोकस करने के लिए भी साइनकों को शराब पीने के लिए दिये जाती है बदादे कि इसके लिए सरकार लिम्टेड वज़त भी जारी करती है जिसके मुताबिक कोई भी जवान निश्ची सीमय तक शराब को सेवन कर सकता है इसके साथ ही फोजियों को टेंसर से मुक्त रखने में शराब काफी हम भूम का निवाती है यही वज़ा है कि फोजियों को शराब को सेवन से मना नहीं किया जाता है हलाकि शर्थ होती है कि सायनिक में नशे कासर ड्यूटी पर नहीं दिखना चाहिए नहीं तो फोजी की ड्यूटी भी जा सकती है इसके लिए भगादा सैनिकों को थोड़ी थोड़ी मातर में ड्रिंग करने के सला दी जाती है वह आपको यहाँ भी बतादे कि किसी भी सैनिकों शराब पीने के लिए फोर्स नहीं किया जाता है जो शराब नहीं पीते हैं उनके लिए एनेर्जी ड्रिंक्स के सुधा मुहिया कराई जती है वैसे सैनिकों को शराब देने की परंपरा ब्रिटिस खाल से ही चली आ रही है सेना मानती है कि शराब पीना नुक्सान द्याग जरूर है लेकर सीमित मुहत्र में इससे इस्तिमाल करने के कई फायदे हो सकते हैं इसलिए जवानों को शराब पीने के लिए दी जाती है डी थ्री न्यूज